नमस्ते दोस्तों, मैं प्रदीप और आज हम देखने वाले हैं maharashtra set से real analysis के प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम है the function f of x is equal to x plus one half cos x, x क्या है, रियल नंबर इज. तो ये जो दिया गया फंक्शन है क्या वो नॉन पीरियोडिक है, क्या वो पीरियोडिक है, विथ उसका पीरियड हमें चेक करना है। अगर ये पीरियोडिक है तो इसका पीरियड हमें चेक करना है। So what is mean by periodic function, हम periodic function कैसे कहते हैं? अगर बाय डेफिनेशन देखा जाए तो periodic function f of x, इसको हम पीरियड टी कह सकते हैं। F of x plus t is equal to कोई हमारा सिर्फ एफ ऑफ एक्स आया तो इस फंक्शन को हम periodic function कहेंगे विथ पीरियड टी। या फिर अगर ग्राफ की थोड़ा आपको समझना है तो कोई भी ग्राफ हो, अगर वो सेम रिपीट करता हो किसी नंबर के बाद, किसी नंबर के बाद वो सेम रिपीट करता हो नंबर, तो उस फंक्शन को हम periodic function कहेंगे। जैसे सर्कल, अगर सर्कल की बात की जाए तो ऐसे इस पॉइंट के बाद वही सेम पॉइंट रिपीट करता है। या फिर आप और दिया गया जो फंक्शन है क्या है, कॉस एक्स का ग्राफ। कॉस एक्स का ग्राफ हमें मालूम है कैसा है। कॉस एक्स का ग्राफ जीरो के लिए वन, ऐसा होता हुआ ऐसे ऐसे। अभी यहाँ पर देखिए, इसके बाद जो भी कॉस का ग्राफ आता है वही यही वैल्यू रिपीट करता है। कॉस का ग्राफ जो आता है यहाँ पर वैल्यू क्या है, यहाँ पर वैल्यू है टू पाई। तो कॉस एक्स क्या है फंक्शन, कॉस एक्स फंक्शन देखा जाए तो periodic function with period two pi. Cos x है पीरियोडिक किसके लिए, टू पाई के लिए, लेकिन इसके आगे जो फंक्शन है एक्स, क्या वो पीरियोडिक है रियल नंबर के लिए? कॉस एक्स हुआ हमारा पीरियोडिक, लेकिन एक्स क्या पीरियोडिक है क्या? एक्स की अगर बात की जाए तो इसका ग्राफ आप निकालेंगे तो f of x equal to y यानी कि ये स्ट्रेट लाइन हो गई, तो ये कोई भी पीरियोडिक नहीं है। ये लाइन जो है straight line is not periodic. So cos x is periodic but x is not periodic, so sum is not periodic, so it is non periodic. अगर एक फंक्शन आपका पीरियोडिक है और एक फंक्शन आपका पीरियोडिक नहीं है तो उसके लिए वो फंक्शन नॉन पीरियोडिक ही आ जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Limit supremum of the sequence a n equal to one upon n plus sine n pi by three, यानी कि यहाँ पर एक सीक्वेंस दी गई है और उसका हमें limit superior निकालना है। तो इसका सुपीरियर कैसे निकाल सकते हैं? तो इसका सुपीरियर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, as n tends to infinity रख देते हैं। पहले सुपीरियर यानी कि इसमें से सबसे जो बड़ा वाला नंबर है उसे ले लेते हैं और उस बड़े नंबर में भी हम लिमिट लगा देते हैं, यानी कि limit n tends to infinity. तो अगर हमने यहाँ पर limit n tends to infinity रखा तो ये तो जीरो बन जाएगा। सो इसका हमें सुपीरियर निकालने की जरूरत नहीं, तो सुपीरियर हम सिर्फ इसका चेक करेंगे sine n pi by three का। तो अगर एन इज इक्वल टू हमने, अ, जीरो रख, n is run from one to infinity, so n is equal to one रखा तो साइन पाई बाई थ्री कितना आता है, रूट थ्री बाई टू। उसके बाद sine two pi by three यानी कि वो आता है sine one twenty, sine one twenty is one half. उसके बाद साइन इज इक्वल टू अगर हमने एन इज इक्वल टू थ्री रखा तो मिल जाएगा पाई, सो इट इज जीरो। और उसके बाद फिर से यही रिपीटेशन होने वाला है। क्या है, साइन, साइन की जो वैल्यू आनी है यहाँ से आगे यही रिपीटेशन होने वाला है, रूट थ्री बाई टू, उसके बाद हाफ, उसके बाद जीरो, क्योंकि sine is a periodic function. और यहाँ पर देखा था हमने periodic function के क्या होते हैं, वैल्यूज रिपीट होती रहती है, तो वही बात है। तो यहाँ पर यही वैल्यू हमारी रिपीट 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 होती जाएंगी। So as n tends to infinity यही रहेंगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें जो सबसे बड़ा नंबर है, इसमें जो सबसे बड़ा नंबर है कौन सा है, तो यहाँ पर नंबर कौन सा है बड़ा, root three by two. Root three by two क्या है, सबसे बड़ा है, तो ये हुआ हमारा limit superior. तो ये रहा हमारा answer. Thank you friend for watching this video.